देखो भैया, कक्षा दसवीं के MP board के जितने भी बच्चे हैं, आप सभी बच्चों का ब्लूप्रिंट आ चुका है। इस वीडियो में मैं आपको हिंदी विषय का ब्लूप्रिंट विस्तार से समझाऊँगा कि आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, पूरा डिटेल के साथ, और किस प्रकार से आपको अपनी तैयारी करना है, पूरा का पूरा आपको यहाँ पर समझाया जाएगा। तो देखो, सबसे पहले आपका हिंदी विषय का आपका ब्लूप्रिंट यहाँ पर ये दिया गया है, है ना, MP board Madhya Pradesh MP board है ना, कोई आपको किसी भी गाइड वगैरह में नहीं मिलेगा ये, है ना, ये ऑफिशियल वेबसाइट पे डला है, आप वहाँ से देख देख सकते हो। कक्षा दसवीं का हिंदी विषय का। सबसे पहले देखिए, आपका ये पेपर होगा भैया सौ नंबर का, पूरा विस्तार समझेंगे इसको हम। हमारा पेपर कितने नंबर का, पूरा सौ नंबर का हमारा यहाँ पर पेपर होगा और हमको पेपर हल करने के लिए तीन घंटे दिए जाएँगे। हमको तीन घंटे यहाँ पर पेपर हल करने के लिए दिए जाएँगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर इकाई की विषय वस्तु। देखो सबसे पहले हमको क्या क्या आएगा यहाँ पर आप समझ लो। सबसे पहला पोर्शन आपका यहाँ पर दिया पद्य साहित्य का इतिहास, रीति काल और आधुनिक काल बस पढ़ना है। वीर गाथा काल आपको नहीं, सिर्फ आपको रीति काल पढ़ना और आधुनिक काल आपको पढ़ना है, है ना। आपकी जो गाइड है उसमें आपको सिर्फ क्या पढ़ना है, रीति काल पढ़ना है और आधुनिक काल पढ़ना है। रीति काल के प्रमुख कवि याद कर लेना आप लोग, आपकी पर, आपकी परीक्षा देने फिर नवबोध की जो भी आपके पास गाइड होगी, है ना, शिवलाल की आपकी जो भी गाइड होगी उसमें पद्य साहित्य का इतिहास का एक पोर्शन दिया रहता है, उस पोर्शन से आप है ना संसद वाले जितने भी क्वेश्चन है पूरे रीति काल वाले और आधुनिक काल वाले आप उसको तैयार कर लेना, आपके पूरे के पूरे तैयार हो जाएँगे। पद्य साहित्य का इतिहास, है ना, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं, मात्र तीस पैंतीस क्वेश्चन तैयार कर लेना, उसमें आपका बन जाएगा। प्रमुख चार कवि के नाम याद कर लेना, आधुनिक काल के कवि के नाम याद कर लेना, उसी के क्वेश्चन जाएगा कि आधुनिक काल के चार कवि, प्रगतिवादी युग, छायावादी युग, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। अगला है आपका यहाँ पर पदखंड। पदखंड का मतलब होता है पोयम वाले पाठ। आपकी जो हिंदी है वो तीन सेक्शन में डिवाइडेड है, पहला पदखंड, दूसरा गद्यखंड और तीसरा सहायक वाचन। आपको पदखंड मतलब पोयम वाली की बात कर रहे हैं अपन, तो इसमें आपको देखो कौन कौन से चैप्टर पढ़ना है। आपको पदखंड में विनय का पद वाला पाठ पढ़ना है, कविता वाली पढ़ना है, सौंदर्य बोध पढ़ना है, नीति अष्टक पढ़ना है। इतने से पाठ पढ़ना है यार, इतने तुम्हारा सिलेबस कितना कम कर दिया बच्चों यार, पूरा पूरा पढ़ लेना, अंदर से बन के आएँगे क्वेश्चन, पहले बोल दे रहा हूँ मैं, है ना। क्योंकि देखो पाठ होगा है कम, अब पाठ कम होगा है ना, पहले पाठ ज़्यादा थे तो पाठ से अपन क्वेश्चन का याद करते थे, लेकिन अब पाठ कम हो गए तो अपन को पाठ के अंदर थोड़ा डीप में पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि पाठ के एक पार्ट से ज़्यादा क्वेश्चन बन करके आएँगे, लेकिन पाठ कम पढ़ना पड़ेगा आपको। यहाँ पर एक बेनिफिट यहाँ पर ये मिल गया। अगला है आपका यहाँ पर गद्यखंड। गद्यखंड मतलब वही कहानी वाले आपके पाठ। गद्यखंड में आपको मैं और मेरा देश वाला पाठ पढ़ना है, महापुरुष श्री कृष्ण पढ़ना है, सहायक वाचन है ना, दो पाठ, ओनली फॉर दो पाठ रे भैया, रे भैया दो ठो पाठ पढ़ना है, दस पाठ पे हम भैया, हम लोग जब हिंदी पढ़ते थे ना, और जब से मैं कोचिंग पढ़ा रहा हूँ भैया दस दस पाठ याद करना पड़ता था, तुमको सिर्फ दो ठो पाठ याद करना है, मैं और मेरा देश वाला और महापुरुष श्री कृष्ण वाला पाठ बस तुमको याद करना है, सिर्फ दो पाठ याद करना है, मैं और मेरा देश और महापुरुष श्री कृष्ण।
अगला है भैया तुम्हारा सहायक वाचन। अगला क्या है? सहायक वाचन। सहायक वाचन में देखो तुमको यहाँ पर कितने पार्ट पढ़ना है। लोक संस्कृति की स्मृति वाला पार्ट पढ़ना है, रे, नर्मदा रेखा नर्मदा पढ़ना है, शल्य चिकित्सा सुश्रुत वाला पार्ट पढ़ना है, भगनी निवेदिता पढ़ना है। इतना सा बस पढ़ना है यार। हिंदी में तो भैया आप सौ में से सौ नंबर आना पक्के है, आराम से बिल्कुल तुम सौ में सौ नंबर ला सकते हो, बहुत शानदार परसेंटेज जाएगा। पढ़ाई करना शुरू कर दो भैया, बता रहा हूँ, पढ़ाई करना शुरू कर दो, बहुत शानदार तुम्हारा आएगा बिल्कुल बन करके। व्याकरण में क्या पढ़ना है? ओनली, अरे यार क्या सरल कर दिया यार। देखो व्याकरण में क्या है ना, देखो व्याकरण में, व्याकरण में भैया तुमको वाक्यांश के लिए शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पढ़ना है, वाक्यांश के लिए तुमको एक शब्द पढ़ना है, फिर रस पढ़ना है, संधि पढ़ना है और समास पढ़ना है, है ना। क्या क्या पढ़ना है? रस पढ़ना है, संधि पढ़ना है और तुमको और समास पढ़ना है। रस, रस मतलब वही दस प्रकार, नौ दस प्रकार के रस होते हैं, जितनी भी संधि होती है समास होती है वो सब तुमको पढ़ना है। और ये जो तुम्हारा इतना जो पूरा पोर्शन है, कहाँ से कहाँ तक, इतना पूरा पोर्शन जो तुम्हारा है, ये पोर्शन पढ़ करके तुम चौंतीस नंबर ला सकते हो। कितने नंबर ला सकते हो? चौंतीस नंबर लेके आ सकते हो। इसमें से तुमको भैया विकल्प के दस प्रश्न आएंगे। विकल्प के कितने प्रश्न आएंगे? दस प्रश्न आएंगे। तुम दस दस विकल्प तुमको इस आएंगे, दस नंबर के इससे विकल्प आएंगे। तीन अंक के चार क्वेश्चन आएंगे। तीन अंक के कितने क्वेश्चन आएंगे? चार क्वेश्चन आएंगे। तीन अंक के चार क्वेश्चन आएंगे और चार नंबर वाले तीन क्वेश्चन आएंगे। तो टोटल आपके यहाँ पर चार अंक, एक मतलब चार अंक का एक क्वेश्चन, तीन प्रश्न, मतलब कि टोटल तुम्हारा चौंतीस नंबर का यहाँ पर तुम्हारा पूरा पोर्शन रहेगा हिंदी का। अब इसके बाद देखो भैया यहाँ पर थोड़ा सा और दिया है, देखो इसके बाद देखो गद्य की विधा है। गद्य की विधा में क्या होता है? नाटक, एकांकी, रेखा चित्र वगैरह आता है। गद्य की विधा है, आपको ये याद करना है, पूरा पूरा याद करना है भैया। पदखंड याद करना है आपको। पदखंड में बादल को घिरते देखा वाला पाठ, पदखंड मतलब पोयम के और पाठ भी पढ़ना है, है ना, और पाठ भी पढ़ना है, और भी पाठ आएंगे, है ना। वीरों का कैसा हो बसंत वाला पाठ भी पूरा पढ़ना है और कबीर की साखियाँ भी पढ़ना है। और गद्यखंड मतलब वही कहानी वाले पाठ में आपको गेहूं और गुलाब पढ़ना है, मेरे गांव का सुख और शांति किसने छीन ली भी पढ़ना है, मातृभूमि का मान पढ़ना है। सहायक, फिर सहायक वाचन में आपको भैया निंदा रस पढ़ना है, यक्ष का प्रश्न पढ़ना है। फिर व्याकरण में आपको वाक्य परिवर्तन पढ़ना है, आपको सकारात्मक वाक्य को नकारात्मक में, नकारात्मक वाक्य को प्रश्नवाचक वाक्य में, है ना, संदेहवाचक वाक्य सब पढ़ना है, दोहा छंद पढ़ना है, रोला छंद पढ़ना है, उल्लाला पढ़ना है, है ना, रोला छंद भी पढ़ना है, उल्लाला छंद भी पढ़ना है, ये सब पढ़ना है। हरी गीति का पढ़ना है, गीति का पढ़ना है, गीति का छंद वो और हरी गीति का छंद भी पढ़ना है। श्री कृष्ण के सुन बचन अर्जुन क्रोध से जलने लगे। अलंकार अतिशयोक्ति अलंकार, हनुमान की पूछ में लगन न पाई आग, लंका सारी जरी गई गए निशाचर भाग। अतिशयोक्ति अलंकार पढ़ना है, अन्योक्ति अलंकार पढ़ना है। अन्योक्ति अलंकार माली आवत देखकर खलियन खली पुकार, फूले फूले चुन लिए काली हमारी बार। वक्रोक्ति अलंकार पढ़ना है।
भैया मैंने भी ये सब पढ़ा था, मेरे दसवीं क्लास में नाइन्टी वन नंबर हिंदी में, है ना? है ना? और परसेंटेज मेरा कितना है? एट्टी नाइन परसेंटेज है मेरा, है ना? एट्टी नाइन नवासी परसेंटेज मेरा टेंथ क्लास में बना था। पिछले पाँच साल से कोचिंग पढ़ा रहा हूँ बच्चों, पाँच साल से पिछले। ये तुम्हारा हिंदी का यहाँ पर हो गया। अब इसके बाद ये पोर्शन कितने नंबर का रहेगा? ये पोर्शन तुम्हारा देखो, इसमें तुम्हारे दस विकल्प आएँगे, तीन अंक के तीन प्रश्न आएँगे, चार अंक के तीन प्रश्न आएँगे। टोटल तुम्हारा इकतीस नंबर का पूरा पोर्शन रहेगा। कितने नंबर का? इकतीस नंबर का तुम्हारा यहाँ पर पोर्शन यहाँ पर रहेगा। पढ़ाई चालू कर दो भैया हिंदी की। ठीक, अब देखो यहाँ पर अगला क्या है यहाँ पर तुम्हारा, देखो अगला इकाई और विषय वस्तु। सबसे पहले यहाँ पर देखो पदखंड, पदखंड, पदखंड में पहला फिर पोयम वाले पार्ट, आपको पहला पथ की पहचान वाला अच्छे से पढ़ना है, चिर सजग आंखें उन्नति वाला पढ़ना है, चांदनी चमकती है पढ़ना है, गंगा बहती जाती है, ये चार चैप्टर आपको और पढ़ना है। गदखंड, गदखंड मतलब वही गद वाले पार्ट, इसमें आपको परीक्षा वाला पार्ट पढ़ना है, मन की एकाग्रता पढ़ना है, ये दो चैप्टर पढ़ना है। फिर सहायक वाचन, आपकी सहायक वाचन के जो दस पार्ट है, दस पार्ट में से आपको बेटियां पावन दुआएं है, दीपक की आत्मकथा। फिर आपको पत्र लेखन है ना, पांच पत्र इंपॉर्टेंट वाले निकाल के दूंगा, उतने पढ़ लेना, उसके बाहर का नहीं आएगा। फिर आपको निबंध, निबंध तो विज्ञान के चमत्कार आएंगे भैया, और इस साल बहुत चांस है कि कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस का निबंध लिखने को आ सकता है, कोरोना वायरस का निबंध लिखने के लिए आ सकता है। ये पूरा पोर्शन इसमें भैया दस विकल्प, टोटल तीस नंबर के विकल्प हो गए अपने, है ना, है ना। फिर तीन अंक वाले तीन प्रश्न आएंगे, चार अंक वाले प्रश्न आएंगे, तो कुल कितने प्रश्न हो गए यहाँ पर, तुम कुल पैंतीस नंबर तुम्हारे वाला पोर्शन हो गया। इस प्रकार तुम्हारा पूरा पोर्शन यहाँ पर हो गया, कुल सौ अंक का यहाँ पर रहेगा। आप देखो इसके बाद विषय से संबंधित आधारभूत जानकारी के प्रश्न के जिनके आधार पर इकाई वस्तु नियत है पूछे जा सकते हैं। समरी पूछ सकता है पाठों की, पाठ पढ़ना पड़ेगा ना। देखो वस्तुनिष्ठ प्रश्न भैया तीस नंबर का आएगा, तीस नंबर के आपके ऑब्जेक्टिव रहेंगे एक अंक वाले क्वेश्चन। इसके बाद भैया देखो तीन नंबर के आपके जो क्वेश्चन आएंगे, तीन अंक वाले जो आपके क्वेश्चन आएंगे, उसमें आपको भैया पचहत्तर से एक सौ सौ शब्द में आपको उत्तर लिखना है। समथिंग मतलब कि आपको आधा पेज से लेकर के एक पेज तक, पेज तक आपको उत्तर देना है। और चार, और भैया जो, जो क्वेश्चन चार नंबर के उसमें आपको एक सौ बीस से एक सौ पचास शब्द, मतलब डेढ़ पेज एक पेज लिख करके आपको आना है। क्लियर? इस प्रकार से पांच प्रश्नों में से कोई भी तीन प्रश्न हल करना अनिवार्य है, छह प्रश्नों में से कोई भी चार प्रश्न हल करना अनिवार्य। पेपर आपका हल्का छोटा आएगा। इस प्रकार से आपका हिंदी का ब्लूप्रिंट है। इस प्रकार आपको तैयारी करना है, ठीक है ना। और यदि आपको हिंदी में से पढ़ना है तो कमेंट कर देना, हिंदी पढ़ाना शुरू कर दूंगा मैं।